जय श्री राम दोस्तों, KaushikMythology में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि अयोध्या जी में बहने वाली पतित पावन saryu जी की उत्पत्ति कैसे हुई। बंदौ अवधपुरी अति पावनी, सरजू सरि कलि कलुष नसावनी। saryu जी की उत्पत्ति के संबंध में ऐसी कथा प्राप्त होती है कि एक बार इक्ष्वाकु ने वशिष्ठ जी से यह इच्छा प्रकट की कि इतनी बड़ी अयोध्या में कोई भी नदी नहीं है जिससे जनमानस को बहुत बड़ी परेशानी होती है। महाराज कोई उपाय कीजिए। इक्ष्वाकु की बात सुनकर वशिष्ठ जी ने नंदिनी से कहा, नंदिनी कोई उपाय बताओ। वशिष्ठ जी के प्रश्न के उत्तर में नंदिनी ने कहा, महाराज एक बार भगवान वैकुंठ में विराजमान थे। उस समय भगवान विष्णु के दर्शन के लिए भगवान शंकर और पार्वती वहां पहुंचे। उस समय वहां पर अन्य देवता ब्रह्मा, नारद, इंद्र आदि भी उपस्थित थे। सभी को अति प्रसन्न देखकर शिव जी मग्न होकर नाचने लगे। नारद जी वीणा बजाने लगे। इस तरह से सभी के सभी प्रसन्न मुद्रा में हो गए। शिव जी के नृत्य को देखकर विष्णु जी अत्यंत प्रसन्न हुए और शिव जी से वरदान मांगने को कहा। इस पर शिव जी ने विष्णु जी से भक्ति मांगी। शंकर जी के प्रेम को देखकर विष्णु जी के नेत्र में खुशी के अश्रु जल भर आए। वह जल जब गिरने की स्थिति में हुआ तो ब्रह्मा जी ने उसे अपने कमंडल में रोक लिया। वहीं से आप उन्हीं से कामना करके नदी प्राप्त कर सकते हैं। यह बात नंदिनी ने वशिष्ठ जी को बताई। नौ हजार वर्ष ब्रह्मा की तपस्या करने पर ब्रह्मा जी के प्रसन्न होने की स्थिति में वशिष्ठ जी ने ब्रह्मा जी को अपनी इच्छा सुनाई। तब ब्रह्मा जी ने वही विष्णु के नेत्रों का जल कमंडल से पृथ्वी पर गिरा दिया। वह जल सुमेरु पर्वत पर गिरा और वहीं बहने लगा। वह जल पृथ्वी तक नहीं आ सका। तब ऐरावत हाथी ने अपने दांतों के प्रहार से पर्वत को काटा, जिससे वह जल धरती पर गिरा। सुमेरु पर्वत से निकलकर वह जल हरिधाम के निकट मान सरोवर में समा गया। मान सरोवर ब्रह्मा जी के मन से उत्पन्न हुआ है। अब वशिष्ठ जी ने पुनः बहुत दिनों तक तपस्या की और तब भगवान पुनः प्रकट हुए और उन्होंने मान सरोवर को हिलकोरने को कहा। अथक प्रयास के बाद वह जल वहां से निकला और वशिष्ठ जी ने उसे प्राप्त कर लिया तथा अयोध्या लाए। यही saryu नदी हुई। विष्णु के नेत्र से उत्पन्न होने के कारण saryu का एक नाम नयनजा भी है तथा वशिष्ठ जी के द्वारा पृथ्वी पर लाए जाने के कारण saryu का एक नाम वासिष्ठी भी है। इस तरह से तीन नाम हुए, saryu, नयनजा और वासिष्ठी। जय सिया राम।